Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ sabudana ki namkeen, जो बहुत इजी और सिंपल रेसिपी है फ्रेंड्स। आप इसे किसी भी व्रत में बना के एंजॉय कर सकते हैं। अगर नवरात्रि में फ्रेंड्स आप नौ दिन का व्रत रहते हैं तो आप इसे एक बार बना लें और नौ दिन तक आराम से इसे एंजॉय कर सकते हैं चाय के साथ। बहुत ईजी और बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगेगी। चलिए देर नहीं करते हैं, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम sabudana ki namkeen बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने ले लिया एक कप sabudana और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये बड़ा वाला sabudana है, देखने में बिल्कुल क्रिस्टल्स की तरह होते हैं। इसे स्पेशली namkeen बनाए जाते हैं। और इसी के साथ हम यूज़ करेंगे एक कप मूंगफली। तो फ्रेंड्स यहाँ पे छोटे वाले साबूदाने का यूज़ नहीं करना है, हमें बड़े वाला ही sabudana लेना है। गैस पर हमने रख दिया था ऑयल गर्म होने के लिए और यहाँ पे ऑयल जो है वो गर्म हो गया है। इसको चेक करने के लिए हम इसमें एक sabudana जो है इस तरह से ऐड करके देखेंगे। तो फ्रेंड्स अगर ऑयल गर्म हो गया रहेगा ना तो इस तरह से sabudana जो है ना अपने आप से बिल्कुल पॉपकॉर्न की तरह फूल करके ऊपर आ जाएंगे। और तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा ऑयल जो है वो गर्म है। अब इसमें हम sabudana ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हम दो पार्ट में इसे करके फ्राई करेंगे। तो जिस तरह से हम ऑयल को वाइब्रेट कर रहे हैं ना, sabudana अपने आप से फूल के ऊपर आ रहे हैं। और ये जब सारे साबूदाने फूल जाएंगे फ्रेंड्स वो अपने आप से ऊपर आ जाएंगे ऑयल के। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे साबूदाने जो है ना पॉपकॉर्न की तरह फूल करके ऊपर आ गए हैं। तो इसको हल्का सा फ्रेंड्स हमें गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। और गैस के फ्लेम को फ्रेंड्स यहाँ पे हमें मीडियम रखना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम करके ही इसे फ्राई करना है। अगर हाई फ्लेम पर आप इसे फ्राई करेंगे फ्रेंड्स तो ये ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएंगे, लेकिन जब आप इसे खाएंगे ना फ्रेंड्स तो दांतों में आपके चिपकेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स sabudana जो है हल्का सा गोल्डन कलर आ गया है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट फ्राई हो चुका है। तो इसको हम इस तरह से स्ट्रेनर में निकाल लेंगे ताकि जो भी इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो रिमूव हो जाएगा। और ये फ्रेंड्स बहुत ही लाइट होता है खाने में। आप इसे व्रत में या इस ऐसे भी डेली यूज़ में इसे बना करके खा सकते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम सारे साबूदाने को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसे हमें टिश्यू पेपर पे नहीं निकालना है। टिश्यू पेपर पे ऐसे निकाल लेंगे फ्रेंड्स तो ये थोड़ा सा मॉइस्ट हो जाएगा और इसका जो क्रिस्पनेस है फ्रेंड्स वो ख़त्म हो जाता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, इसे डायरेक्ट हम प्लेट में ही निकालेंगे। और अब हम सेकंड बैच के भी साबूदाने को फ्रेंड्स सेम प्रोसेस से ही फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे इस तरह से कलछे पे ही करके डाला है। इससे फ्रेंड्स हाथ के जलने के चांसेस नहीं होते हैं और साबूदाने अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने सारे साबूदाने को फ्राई करके रेडी कर लिया है। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पे हम सेम ऑयल में ही ऐड कर रहे हैं मूंगफली। तो हम मूंगफली को भी दो बैचेस में फ्राई करेंगे। इस तरह से अच्छे से फ्राई हो जाते हैं और हल्का गोल्डन कलर आने तक इसे हमें फ्राई करना है। गैस के फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे फ्रेंड्स, मीडियम फ्लेम पर इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मूंगफली में हल्का सा गोल्डन कलर आ गया है, तो इसको भी हम स्ट्रेनर में ही निकाल लेंगे। और इसी प्रोसेस से हम मूंगफली को भी फ्राई करके रेडी कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने सारे मूंगफली को फ्राई करके तैयार कर लिया है और अब इसे भी हम इस तरह से साबूदाने में मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने सिर्फ मूंगफली और sabudana का यूज़ किया। आप चाहे तो इसमें काजू, बादाम और किशमिश का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स हमने इसे बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से बनाया है, तो इसमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स का हमने यूज़ नहीं किया है। सिर्फ मूंगफली और साबूदाने से ही मैंने बिल्कुल लाइट नमकीन बना के तैयार किया है। तो हमने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब इसी में हम वन टीस्पून ऐड कर देंगे नमक। तो यहाँ पर हम सेंधा नमक का यूज़ कर रहे हैं जो व्रत में खाया जाता है। और साथ ही इसमें फ्रेंड्स हमने हाफ टी स्पून ऐड कर दिया है काली मिर्च का पाउडर। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह से हम टॉस करेंगे, नमक और जो काली मिर्च है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएंगे। फ्रेंड्स आप इसे अगर बिना व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें रोस्टेड जीरा पाउडर ऐड कर सकते हैं, चाट मसाला ऐड कर सकते हैं, इसे और भी ज़्यादा ये टेस्टी बन जाते हैं। तो यहाँ पे नमकीन व्रत वाला फ्रेंड्स खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो I hope friends आपको मेरी ईजी और सिंपल सी रेसिपी पसंद आने वाली है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे फ्रेंड्स तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर अभी नया है फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स ऐसे ईजी और सिंपल रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।